नमोस्तु महाराज। महाराज श्री, अभी हम भोपाल में जब ट्रस्टियों उसका सम्मेलन हुआ था तो उसमें एक फिल्म दिखाई गई थी। वो देख के महाराज जी ऐसा लगा कि ये वास्तव में क्या बन रहा है। महाराज जी, गुणायतन की जो परिकल्पना वो आपके मन में कैसे आई, और जब वो साकार रूप लेगी तो उसका अद्भुत नज़ारा हम लोग कैसे देख पाएंगे?
देखिए, गुणायतन की जो बात है, जब मैं सम्मेद शिखर जी गया, हमारा शिरोमणि तीर्थ स्थल, लोग आते हैं, वंदना करते हैं, दर्शन करते हैं, पर वहाँ मुझे एक भी चीज़ ऐसी नहीं दिखी जो जैन स्थापत्य और कला का उत्कृष्ट नमूना बन सके। साथ ही एक दिन मेरे साथ कुछ युवक बैठे थे, मैंने उनसे पूछा, निर्वाण का अर्थ क्या होता है? एक भी नहीं बता पाए। निर्वाण भूमि में आए, बीस तीर्थंकरों की निर्वाण भूमि है, पर दस बारह युवक बैठे थे, एक को भी निर्वाण का अर्थ पता नहीं था। मुझे लगा दोष इनका नहीं, दोष हमारा है। यहाँ कुछ ऐसा होना चाहिए, मूल तीर्थ है, देश भर में निर्माण हो रहा है, सभी तीर्थ हैं, अच्छे हैं, लेकिन सम्मेद शिखर ऐसा है जिसे तीर्थंकरों ने बनाया और अनादि का शाश्वत तीर्थ है, जिस तीर्थ में हर किसी को जाने की एक बार इच्छा होती। तो यहाँ कुछ ऐसा निर्माण होना चाहिए जो न केवल जैन कला और स्थापत्य का उत्कृष्ट नमूना बने, अपितु हर व्यक्ति को जैन धर्म के मर्म का बोध करा सके, जैसे देखकर लोग पोथियों की बातों को पलों में समझ सके। मन में विचार आया, उन दिनों मैं संघ में कर्मकांड पढ़ा रहा था, गुणस्थानों की चर्चा आ रही थी और इसी प्रकार की बात मेरे मन में आई, क्यों न इन गुणस्थानों को आधार बनाकर कुछ ऐसी परिकल्पना को साकार रूप दिया जाए जिसके माध्यम से लोग जैन धर्म के मर्म को आत्मसात कर सकें। उसी कल्पना का साकार रूप गुणायतन है। हमने सोचना शुरू किया। मेरे सामने एक बड़ी चुनौती थी कि भावात्मक बात को क्रियात्मक रूप में कैसे दिखाया जाए। ये कल्पना मेरे मन में 2006 में जन्मी थी। गुरुदेव के आशीर्वाद के बाद उसे हमने साकार करना शुरू किया और 2008 में उसे मूर्त रूप देने का निर्णय लिया। सबसे पहले लाइट एंड साउंड प्रोग्राम के माध्यम से एक पूरी स्टोरी बोर्ड इसकी बनी, स्क्रिप्ट लिखी, वो लिखा बढ़िया बना, लेकिन लोगों ने कहा ये टेक्नोलॉजी बहुत पुरानी हो गई, ये उतना प्रभावोत्पादक नहीं होगी। फिर और रिसर्च हुए, दो आर एन डी और हुई और उसमें मैंने दो स्टोरी बोर्ड अलग तैयार कराई, स्क्रिप्ट लिखी दो, वो भी मुझे पसंद नहीं आई। स्टोरी बोर्ड बन गई, लेकिन मुझे नहीं लगा कि जैसा मैं चाहता हूँ वैसा हो। मेरे मन में एक ही बात थी, कुछ ऐसा बने जिसको देखकर हर किसी के मुख से केवल वाह निकले।
2007 से हमारी यात्रा शुरू हुई और 2017 के 11 अगस्त तक मैंने दूसरी स्टोरी बोर्ड को डस्टबिन में डाला। 10 साल की आर एन डी डस्टबिन में गई और 11 अगस्त दो हज़ार सात या सत्रह से एक नई परिकल्पना मेरे मन में आई जो अब साकार रूप लेने जा रही है और सब कुछ ठीक रहा तो अगले वर्ष तक वह पूरा तैयार हो जाएगा। वहाँ आप जो बन रहा आपने उसकी झलक देखी है, वो अद्भुत है। लोग दांतों तले उंगली दबाएँगे ऐसा मुझे विश्वास है। और उसे लाख अभी लोग वहाँ कह रहे हैं, जबकि केवल अभी स्टोरी बोर्ड है, उसके थोड़े से कैरेक्टर्स को लोगों ने देखा है, लेकिन मुझे लग रहा है कि वह अद्भुत है।
बिल्कुल महाराज जी।
उसमें दो चीज़ें हैं, एक तो यात्रा आत्मा से परमात्मा की एक एनिमेटेड मूवी है जो 115 मिनट में पूरे जैन धर्म का मर्म बड़ी सरसता और सुगमता से दिखाएँगे। फोर डी एक्स के साथ 270 डिग्री की स्क्रीन पर विश्व की ये इकलौती कृति होगी। दुनिया में आज तक ऐसा कहीं नहीं है जहाँ एक साथ फोर डी एक्स और 270 डिग्री की टेक्नोलॉजी का उपयोग किया है। ये विश्व की इकलौती कृति होने जा रही है और जिसमें बहुत ही नायाब तरीके से मिथ्या दृष्टि से सिद्ध अवस्था तक की संपूर्ण यात्रा है और जिसमें लोग जान सकेंगे मिथ्या दृष्टि क्या होता है, सम्यक दृष्टि क्या होता है, कैसे होते हैं श्रावक, कैसे होते हैं मुनिराज, कैसा होता है ध्यान, कैसे होती है कर्मों की निद्रा, कैसे होता है केवल ज्ञान, कैसा होता है भगवान का समोसरण, कैसे खिलती है उनकी दिव्य वाणी, कैसे करते हैं प्रभु बिहार और कैसे होता है प्रभु का मोक्ष गमन। इन्हें न केवल आप आँखों से देखेंगे अपितु नाइन डी इफेक्ट के साथ आप अपने आप को उसमें सम्मिलित महसूस करेंगे। ये विश्व की उत्कृष्टतम तकनीक के माध्यम से संपन्न हो रहा है और दुनिया के बड़े लोग इसके साथ जुड़ करके काम कर रहे हैं। सारा काम वर्ल्ड क्लास हो रहा है। और इसके साथ ही एक दूसरा ऑडिटोरियम होगा जिसमें एक राइड होगी समोसरण दर्शन की। समोसरण दर्शन नामक इस राइड में 16 मिनट में आप समोसरण के जीवंत रूप का दर्शन करने का सौभाग्य पाएँगे। हमने शास्त्रों में जैसा समोसरण का वर्णन पढ़ा है उसका साकार रूप आपको वहाँ देखने को मिलेगा। न केवल देखने को मिलेगा अपितु कुछ पल को आप ऐसा महसूस करेंगे मानो साक्षात प्रभु के समोसरण में जाकर के आप आनंद ले रहे हैं। ये अद्भुत चीज़ है। और
उस फिल्म को देख के महाराज जी मुझे उस दिन अपने ट्रस्टी बनने का बहुत गौरव लगा कि मैं बहुत अच्छी जगह ट्रस्टी बना हूँ।
हम्म, बहुत सुंदर। मैं तो आपसे यही बोलूँगा कि वहाँ जो भी जुड़ा है उसने अपने भाव सुधार लिए, अपने नहीं पीढ़ियों के भाव सुधार लिए।
नमो।
हालाँकि सागर वालों से मैं ये कहूँगा, सागर के लोगों का मुझसे जुड़ाव है, बहुत लोग गुणायतन से जुड़े हैं, पर सागर वालों को अपनी पहली प्राथमिकता सर्वतोभद्र जिनालय को पूर्ण करने का देना चाहिए। इसलिए हाँ, ये आपकी जवाबदेही है, ये भी हमारी ही योजना है, गुरुदेव का आशीर्वाद है। और सागर वालों पर भरोसा करके गुरुदेव ने एक गुरुतर दायित्व दिया है, तो आप पहले इसे पूरा करें और गुणायतन तो आपका है ही, उसकी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ जो जिसकी श्रद्धा भावना है सबने दिया है, दे रहे हैं, लेकिन पूरे सागर की समाज से मैं ये कहना चाहता हूँ, पहली प्राथमिकता सर्वतोभद्र जिनालय के लिए दे, और इस तरीके से दे कि इस जिनालय का संपूर्ण निर्माण सागर के ही लोग करके दिखा दे, उन्हें किसी की अपेक्षा ना हो। और गुरुदेव का आशीर्वाद है, सक्षम भी हैं और लोग सब मिलजुल करके सहयोग कर रहे हैं, करना है, आगे भी बढ़ना है। तो इसे देखिए, तो आपने चूँकि गुणायतन की बात की, बहुत सारे लोगों के मन में भाव आते हैं। मैं तो कभी किसी से कुछ कहना भी नहीं चाहता और कहता भी नहीं, लेकिन ये जिज्ञासा लोगों के मन में है, ये जानकारी लोगों तक जानी चाहिए। और ये अद्भुत चीज़ है, जैन धर्म की युगांतकारी प्रभावना इससे होगी। 160 देशों के लोग आकर देखेंगे और कृतार्थ होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। मुझे परोपक्का भरोसा है कि जब ये बन जाएगा तो लोग सम्मेद शिखर की टिकट बाद में बनाएँगे, गुणायतन की टिकट पहले लेंगे, वो रिजर्वेशन देंगे, क्योंकि बहुत सीमित लोगों के लिए एक शो में उसमें स्थान मिलेगा। इसलिए बहुत अच्छा, और आप लोग सौभाग्यशाली हैं। सागर के बहुत लोग उसमें जुड़े हैं। प्रारंभ से जब गुणायतन की नींव रखी गई थी, जिसमें बहुत थोड़े लोग थे, उसमें भी सागर के लोगों का बाहुल्य था। और सागर क्या, पूरा बुंदेलखंड उसके साथ जुड़ा हुआ है, उनकी बहुलता है, बहुत अच्छी बात है।